नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel top 10 Indian पर। दोस्तों, आज मैं आपको भोजपुरी सिनेमा की एक खूबसूरत अभिनेत्री pakhi hegde के जीवन से जुड़ी कुछ खास बातें बताने जा रही हूँ, जो शायद आप नहीं जानते हैं। दोस्तों, अगर आप pakhi hegde के फैन हो तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि दोस्तों मैं इसी तरह की इन्फॉर्मेशन इस चैनल पर लाती रहती हूँ। तो ये ज़्यादा समय न लगाते हुए वीडियो की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों, pakhi hegde एक ऐसी शख्सियत है जिन्होंने न सिर्फ बॉलीवुड या भोजपुरी फिल्में ही करी हैं, इन्होंने तमिल और मराठी सिनेमा में खूब तहलका मचा रखा है। इन्होंने अपनी काबिलियत के बल पर अवार्ड्स और फैंस दोनों ही जीते हैं। दोस्तों, पाखी का जन्म 5 मार्च 1985 को मुंबई के एक हिंदू परिवार में हुआ था। pakhi hegde का पालन पोषण मुंबई के पास वसई में हुआ था। हालांकि कन्नड़ इनकी मातृभाषा है, लेकिन वह मराठी से अच्छी तरह वाकिफ हैं। दोस्तों, वर्तमान में यह 36 वर्ष की हो गई हैं। खूबसूरती की मालकिन पाखी की हाइट 5 फीट 5 इंच और वजन लगभग 58 किलोग्राम है। दोस्तों, बात करें इनकी Net Worth की, तो दोस्तों एक गूगल वेबसाइट की रिपोर्ट के मुताबिक इनकी कुल संपत्ति लगभग 1 लाख से 10 लाख के बीच बताई गई है। इनकी आय का स्रोत ज़्यादातर एक सफल फिल्म अभिनेत्री होने से है। दोस्तों, बात करें अगर इनकी शादी की, तो इन्होंने 2014 में शादी कर ली थी। इनके पति का नाम उमेश हेगड़े है और इनकी दो बेटियां भी हैं, जिनका नाम आशा हेगड़े और खुशी हेगड़े है। दोस्तों, बात करें pakhi hegde के करियर की, तो इन्होंने अपने सफ़र की शुरुआत दूरदर्शन चैनल पर प्रसारित होने वाले धारावाहिक मैं बनूंगी मिस इंडिया से की थी। दोस्तों, pakhi hegde भोजपुरी के जाने माने सुपरस्टार मनोज तिवारी और बॉलीवुड के महानायक अमिताभ बच्चन के साथ भी काम कर चुकी हैं। अपनी फिल्म गंगा देवी में पाखी बिग बी की बहू के अवतार में दिखी थी, लेकिन सबसे हिट जोड़ी इनकी दिनेश लाल यादव निरहुआ के साथ बनी, जिसे लोगों ने खूब सराहा। दोस्तों, अब अंत में बात करते हैं पाखी से जुड़ी कुछ रोचक बातों के बारे में। तो दोस्तों, इन्होंने 2012 में इन्हें पहली बार भोजपुरी फिल्म में काम करने का मौका मिला था। pakhi hegde ने भोजपुरी करियर की शुरुआत अमिताभ बच्चन के साथ फिल्म गंगा देवी से की थी। दोस्तों, 2012 में इन्होंने अमिताभ बच्चन भोजपुरी फिल्म गंगा देवी में अभिनय किया। इन्होंने भोजपुरी, हिंदी, तेलुगु और मराठी जैसी कई भाषाओं के क्षेत्रों में काम किया है।
इन्होंने बांग्रदा कुराल में अपनी भूमिका के लिए 2014 में रेड एफएम तुलु फिल्म पुरस्कार और 2015 में तुलु सिनेमा उत्सव पुरस्कार जीता। दोस्तों, आपको बता दें, एक वक्त ऐसा था जब प्रोड्यूसर और डायरेक्टर की जुबान पर बस पाखी और निरहुआ का नाम ही होता था। तो दोस्तों, ये थी खूबसूरती की मालकिन Bhojpuri actress Pakhi Hegde के जीवन से जुड़ी कुछ खास बातें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप हमारे YouTube channel top 10 INDIAN को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और साथ में पास में बने बेल आइकन बटन को ऑन कर लेना ताकि हमारे आने वाले नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके सबसे पहले। तो दोस्तों, वीडियो को यहीं एंड करते हैं। फिर मिलेंगे एक और ऐसी ही नई वीडियो और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।